नमस्कार, मैं Ashish Pathak आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। वेरी वेरी गुड इवनिंग। कई बच्चे पूछ रहे थे कि आज सर एक ही एग्ज़ाम से, एक ही Syllabus से क्या हम दोनों एग्ज़ाम के की तैयारी कर सकते हैं। आपके सामने UP Police भर्ती बोर्ड के द्वारा दो विज्ञापन जारी किया गया, एक SI ASI, दूसरा आपका Computer Operator का। उन दोनों में आपके कंप्यूटर का संभाग है, एक में आपका 25 प्रश्न है और एक में आपके 80 प्रश्न आने हैं। इसको भी लेकर कई बच्चों ने कहा कि सर कुछ जगह पे बताया जा रहा है कि Computer Operator में 40 प्रश्न कंप्यूटर के आएंगे। ऐसा नहीं है बच्चों, हम कोई भी चीज़ कहते हैं तो दावे के साथ कहते हैं और जिस चीज़ में हमारी स्पेशलिटी होती है उसी के बारे में हम बात सिर्फ करते हैं, ठीक है। तो आज मैं आप लोगों के जो एक डाउट है, एक जो आप लोग भ्रम में हो कि सर एक ही Syllabus से, एक ही बैच से क्या हम कंप्यूटर में ASI वाला भी पढ़ सकते हैं? चाहे ASI वाला मैं बैच ले लूं तो क्या मैं Computer Operator क्रैक कर सकता हूं? इन सभी सवालों के जवाब आज के आप में मिल जाएगा। आज हम Computer Operator और SI ASI के Syllabus डिस्कशन पे बात करेंगे। साथ ही साथ हम आपको ये भी दिखाएंगे कि आखिर Computer Operator का पेपर का लेवल क्या होता है और जो कई संस्थाएं हैं जो आपकी ये कह रही हैं कि सिर्फ कंप्यूटर के 40 प्रश्न आएंगे और उसके बाद से वो कहते हैं कि हम ये बैच चला रहे हैं, दोनों बैच सेम ही है, तो क्या दोनों में सिमिलरिटी है? ऐसे, ऐसा अगर कोई आपके साथ बोल रहा है तो जान लीजिए कि वो इस फील्ड में नया है और उसे पूरी तरह से एनालिसिस नहीं किया है इस बैच के बारे में, ठीक है। तो ये बात मैं आपसे करूंगा Computer Operator और SI ASI के बारे में, कहां से पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, सब कुछ मैं डिस्कस करूंगा। लेकिन जल्दी में कि क्या पेपर का स्तर क्या रहेगा, कैसे प्रश्न आते हैं। तो पहली बात तो मैं आप लोगों से ये बता दूं, हाँ, यहां पर मैं बात करता हूं Computer Operator के Syllabus के बारे में, ठीक है। यहां पर आप देखोगे तो Computer Operator का Syllabus है, ये Computer Operator का आपका Syllabus है, आपको दिख रहा होगा, ध्यान से देखिए आप सभी। इस Computer Operator में आपके जो पार्ट है ना, तो 40 आपके रीजनिंग के पार्ट हैं बच्चों, ये ध्यान रखिएगा। 40 रीजनिंग है, 40 आपका जीएस है और 80 क्वेश्चन आपका कंप्यूटर का होगा। कभी भी आपका सीक्वेंस जो होता है ना वो बदलता नहीं है। आपको भरोसा नहीं होगा, मैं प्रीवियस ईयर पेपर लाके आपको दिखा दूंगा, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा, मैं किसी को कुछ बोल नहीं रहा हूं। कंप्यूटर साइंस और इंट्रोडक्शन यहां पर आपका है Computer Operator का Syllabus. पहला आपका है, बोला है हिस्ट्री, ये जनरल चीज है, ये कहीं भी आप पढ़ोगे, बेसिक सा कंप्यूटर किसी भी एग्जाम में भी पढ़ते हो तो वहां ये पढ़ाया जाता है, मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूं, ये चीजें जनरल हैं। इवोल्यूशन, जनरेशन, ये भी आपके हर एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है, यहां पर भी आपके टॉपिक दिया गया है।
ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कंप्यूटर सिस्टम, अब यहां पर अगर हम बात करें ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कंप्यूटर सिस्टम एक बड़ा टॉपिक है। ऑर्गेनाइजेशन मतलब आर्किटेक्चर आपको पढ़ना है, आर्किटेक्चर पढ़ना है तो इसके लिए बेस्ट नॉलेज होना चाहिए कि आपका कंट्रोल यूनिट, एएलयू, उसके अंदर जितने रजिस्टर हैं, आईआर जितना है, प्रोग्राम काउंटर है, इन सब का काम कैसे होता है, उसकी वर्किंग कैसे होती है। मतलब जो आर्किटेक्चर वॉन न्यूमैन के द्वारा दिया गया उसको आपको पूरा ऑर्गेनाइजेशन पढ़ना है। मशीन साइकिल, इंस्ट्रक्शन साइकिल क्या होता है, आपको कमांड पढ़ने हैं थोड़े मोड़े, बहुत डीप में मैं भी नहीं बोल रहा हूं कि आएगा, लेकिन जब ऑर्गेनाइजेशन लिख दिया तो अच्छा खासा जो बीटेक बीसीए किए होंगे उनको पता होगा, जो ओ लेवल किया होगा, तो कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन एक किताब आती थी मॉरिस मानो की, ठीक है, लेकिन उतना नहीं पढ़ना है आपको, आपको कंप्यूटर आर्किटेक्चर एंड ऑर्गेनाइजेशन आपको बस बेसिक चीजें पढ़नी है उसकी, तो उसके लिए निश्चिंत रहिए, मैं हूं आपके साथ। बाकी हार्डवेयर, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन जब पढ़ोगे तो वहीं से डिवाइड होता है, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, मेमोरी यूनिट, ठीक है। जब आप हार्डवेयर कंप्यूटर आर्किटेक्चर पढ़ते हो, आर्किटेक्चर में ही बनता है आपका, एक आपका सीपीयू वाला होता है, एक इनपुट डिवाइस, इनपुट आपका यूनिट होता है, एक आउटपुट यूनिट होता है, एक मेमोरी यूनिट होता है, तो वहीं से आपको पढ़ना है। तो यहाँ पेरिफेरल डिवाइसेस हम पढ़ेंगे, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को देख लेंगे क्या होता है। अब यहां पे आपका अलग है, ये हर चीज में आप नहीं पढ़ते हो। एल्गोरिथम पढ़ोगे, सूडो कोड क्या होता है, इन सब के बारे में जानोगे। एल्गोरिथम फ्लो चार्ट से कनेक्ट होता है, जो सूडो कोड को ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है वो फ्लो चार्ट होता है। फ्लो चार्ट से कई बार प्रश्न पूछा है, शेप से पूछता है कि बताओ स्टार्ट और एंड प्रोग्राम का किस शेप से होता है, डिसीजन के लिए कौन सा शेप होता है, कंडीशन लगाने के लिए कौन सा शेप यूज किया जाता है फ्लो चार्ट में। ये सब प्रश्न आए हुए हैं और ये मैं दिखाऊंगा भी। बाकी नंबर सिस्टम में बहुत जबरदस्त प्रश्न आते हैं, कन्वर्जन के प्रश्न आते हैं। नंबर सिस्टम और ये पार्ट, इतना पार्ट आपको किसी एग्जाम में नहीं देखने को मिलेगा। हाँ, इतना पार्ट आपको कोई भी पढ़ा देता है, लेकिन इसका लेवल नहीं पढ़ा पाएगा। ऑर्गेनाइजेशन एंड कंप्यूटर सिस्टम का लेवल जो पूछा जाता है वो नहीं कोई बताता है। जनरल आपको ऊपर ऊपर बता के चल दिया जाता है कि कंट्रोल यूनिट क्या होता है, एलयू क्या होता है, उसके बाद से आपके आर्किटेक्चर किसने दिया, इंस्ट्रक्शन साइकिल, मशीन साइकिल क्या होता है। लेकिन आपका जो रजिस्टर होते हैं, data register, address register, control register, इन सब के बारे में कोई आपको डिटेल में नहीं बताता। सिस्टम बस जो होता है उसका वर्किंग कैसे होता है वो कोई नहीं बताता, तो यहां मैं आपको बताऊंगा, ये ध्यान रखिएगा। अब आते हैं यहां फ्लो चार्ट और एल्गोरिथम में, तो आपको बेसिक सा प्रोग्राम भी आना चाहिए, फ्लो चार्ट बना के दे देगा, आपको आउटपुट निकालना आना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। पेपर हुआ था सत्रह में, अट्ठारह में ब्लैक क्लॉक वाली हुई थी, अब समय कुछ और चल रहा है तो प्रश्न भी कुछ और स्तर का होगा, ये भी ध्यान रखिएगा।
अब हम बात करें डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ये क्या किसी एग्जाम में आता है? किसी वो ऐसा एग्जाम नहीं है जो जनरल एग्जाम जिसमें ये आपका आता हो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। इसके लिए आपको अच्छा नॉलेज चाहिए, वो भी एक, एक डेटाबेस नहीं पूछ रहा है। तो आप कहोगे सर जी आपसे पूछ रहा है फॉक्स प्रो, आपसे पूछ रहा है ओरेकल, आप with SQL, Oracle with SQL, तो एसक्यूएल का command Oracle Fox Pro command same रहता है, लेकिन बहुत डीप नहीं जाना है बच्चा, ठीक है। नहीं तो एक एक ये एक एक जो डेटाबेस है ना, सात सात महीने का, छह छह महीने का कोर्स होता है, तो इनको फॉक्स प्रो ओरेकल इनके आपके जो ऐसे क्वेश्चन आते हैं उसी बेसिस पे पढ़ना है। मतलब कमांड जरूर याद रखना आप सभी को, कमांड यूज यार जरूर याद रखना है कि डेटाबेस के क्रिएट कमांड के कैसे होते हैं, ये सब आपको जब डेटाबेस बनाया जाता है तो वो वहां पे कौन-कौन से कमांड यूज किए जाते हैं बेसिकली। तो स्ट्रक्चरल क्वेरी लैंग्वेज बोला जाता है, तो वही क्वेरी क्या-क्या होती है, उसके लिए आपको थोड़ा सा रिलेशनल डेटाबेस मॉडल पढ़ना पड़ेगा। एमएसएसएस जानते हो ना, एमएसएसएस, एमएसएसएस बेसिकली इसी पर काम करता है। तो जब आप वो पढ़ोगे तो आपको ये चीजें क्लियर हो जाएंगी कि डेटाबेस का कॉन्सेप्ट क्या है, डेटा ऑर्गेनाइजेशन क्या है, फाइल मैनेजमेंट सिस्टम कैसे वर्क करता है। जैसे आपके ऑपरेटिंग सिस्टम में भी फाइल मैनेजमेंट सिस्टम में पढ़ाता हूं तो उसमें file management system, continuous, non continuous allocation, ये सब क्या होते हैं, वो कैसे वर्क करता है, वो डेटाबेस से ही पता चलता है आपका, ठीक है, कैसे डेटा को रखा जाता है। Concept of database, popular database management system जैसे ये है, इन सब के बारे में आपको पढ़ना है, इनके कमांड पढ़ना है, इनके क्वेश्चंस भी आते हैं। अभी आप ये ध्यान रखना, ये Computer Operator है। आप कहते हो क्या इससे SI, चाहे SI वाला सर बैच ले लें तो ये Computer Operator कवर हो जाएगा। बच्चा आप खुद ही डिसाइड कर लेना क्या इनसे आप पढ़ लोगे, ठीक है। दूसरी बात कि जिनको <clears throat> ये ध्यान रखिएगा, अब आता है PC software and office automation. ये आपका एक नया टॉपिक है। पीसी सॉफ्टवेयर मतलब जो भी सॉफ्टवेयर आप अपने पीसी पर यूज कर रहे हो उनसे रिलेटेड, जैसे office system, procedure and the needed of office automation, electronics capture, storage, graphics, graphic user interface, GUI, electronic data interchange, ये सभी आपको जैसे डेटा का इलेक्ट्रॉनिक्स इंटरचेंज होते हैं, आप डेटा ट्रांसफर करते हो आप इंटरनेट के जरिए, फिर आपका ऑफिस सिस्टम हो गया, जो भी ऑफिस सिस्टम के अंतर्गत बहुत कुछ चीज़ें आ जाती हैं। ऑफिस सिस्टम के अंतर्गत आपका एमएस ऑफिस के सूट भी आ जाते हैं, आपके ओपन ऑफिस के सूट भी आ जाते हैं। बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जैसे आप इंडस्ट्री में, जैसे इसका नाम भी है PC software and office automation, ठीक है। कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो ऑटोमेटिक वर्किंग करते हैं, ठीक है। कई सारे ऐसे वर्किंग हैं जो आपको यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा कंप्यूटर सिस्टम सॉफ्टवेयर से रिलेटेड। ऐसे कुछ सॉफ्टवेयर जहां पे आपको, जैसे अगर हम बात करें कि मान लो कोई डेटा हैंडलिंग का सॉफ्टवेयर है तो उसके बेसिक्स नॉलेज आपको जानना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे सॉफ्टवेयर जो रेगुलर किसी ना किसी डिपार्टमेंट में यूज हो रहे हैं, उनको आपको थोड़ा सा जानना पड़ेगा। ये चीजें ध्यान रखिएगा। यहां पर हम बात करेंगे। उसके बाद से आपका जो है वर्क प्लेस प्रोडक्टिविटी टूल्स, मतलब वर्क प्लेस प्रोडक्टिविटी टूल्स में क्या-क्या होता है। Word processing tools, word processing tools बोल दिया बस, अब इसमें सब आ जाएगा। एम एस वर्ड भी पढ़ना है, ओपन ऑफिस भी पढ़ सकते हो, लिब्रा से भी कुछ क्वेश्चन पूछ सकता है, इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट बस इतना ही दिया है, इलेक्ट्रॉनिक्स प्रेजेंटेशन दिया है, तो आपसे कोई भी लिब्रा ऑफिस से, ओपन ऑफिस से, एम एस ऑफिस से किसी से भी प्रश्न उठा के पूछ सकता है, ये ध्यान रखिएगा। साफ साफ वाला भी है, Microsoft Office, Word, Excel, PowerPoint और एस एस, एस एस पढ़ना भी है आपको। Open Office using the tools of English and official Indian languages, Windows पढ़ना है, Unix and Unicode font, exchange of files across the platform, ठीक है। बाकी हम फाइल को जैसे शेयर करते हैं, रिसीव करते हैं, तो वो विंडोज़ के फीचर्स के बारे में। बाकी विंडोज़ को पढ़ना है, यूनिक्स के थोड़े से कमांड पढ़ने हैं, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को पढ़ना है, यूनिकोड फॉन्ट्स क्या होते हैं, जैसे मंगल होता है, यूनिकोड इंक्रिप्ट्स होते हैं, तो इनके बारे में थोड़ा हमें पढ़ना है। इन सब के स्काई और ये और भी आपके कई सारे कोड आते हैं जो एक तरह से लेटर्स के कोड बनाए जाते हैं मैन्युफैक्चरर के द्वारा, उन सब के बारे में हमें पढ़ना। तो बेसिकली ये जो आपका पार्ट है ये Word, Excel, PowerPoint overall open हो। अब आज के समय में आपका क्लाउड वाला भी आ गया है, ठीक है, प्लस आपको एम एस ऑफिस तो पढ़ना ही पढ़ना है रिसेंट वर्जन के बारे में। तो ज़्यादा क्वेश्चन आपके इन्हीं पॉइंट से आते हैं, ज़्यादा क्वेश्चन इसी से आता है, क्योंकि वह ये भी वही बता रहा है, वर्ड प्रोसेसिंग, इलेक्ट्रॉनिक्स, प्रेजेंटेशन, ये भी चीज तो उसके अंदर ही आ रही ना, तो ये सब चीजें इसी के बिहाफ पे पढ़ना है, बस लिखा बस ऐसे है आपसे। उसके बाद से कंप्यूटर नेटवर्क, नेटवर्क में अच्छा खासा आपको टाइप्स ऑफ नेटवर्क, नेटवर्क की टोपोलॉजी, रिस्क असेसमेंट, सिक्योरिटी, मतलब पूरा फायरवॉल आपको अच्छे से पढ़ना है, मतलब आपका पूरा नेटवर्क टोपोलॉजी पढ़ना है, कम्युनिकेशन क्या होते हैं, टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशंस क्या होते हैं, कनेक्शन कितने प्रकार के होते हैं, मतलब इन दोनों को मिला लो तो अच्छा खासा आपका तैयार हो जाता है। नेटवर्क और इंटरनेट हमेशा साथ में पढ़ाया जाता है और मैं साथ में ही पढ़ाता भी हूँ। Working of internet, use of internet, search engine, email, email आपको पढ़ना है, ई कॉमर्स वेबसाइटें पढ़नी है, ई बैंकिंग क्या होता है, ई गवर्नेंस क्या होता है। तो एक बस इसका इससे इन सबसे इन पार्ट से जनरल क्वेश्चन आएगा, इन पार्ट से जनरल क्वेश्चन आएगा, लेकिन एमएस ऑफिस अच्छे से प्रश्न पूछेगा, बहुत बढ़िया। हाँ, इससे नेटवर्क के अच्छे क्वेश्चन पूछेगा, टाइप्स ऑफ नेटवर्क हो गए, उसके बाद से आईपी एड्रेसेस हो गए। इंटरनेट में जब आओगे तो आईपी एड्रेसेस से क्लास से क्वेश्चन पूछता है, तो बहुत अच्छे प्रश्न बनते भी हैं। नेटवर्क से भी न्यूमेरिकल टोपोलॉजी जो होता है, टोपोलॉजी से न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछता है कि नंबर ऑफ केबल्स क्या होंगे जब कनेक्शन आप टोपोलॉजी बनाओगे, मेश टोपोलॉजी, रिंग टोपोलॉजी। तो emerging technologies and web publishing, emerging technology and web publishing, ये ध्यान रखिएगा।
इमर्जिंग टेक्नोलॉजी में क्या है कि आपको कंप्यूटर कंट्रोल डिवाइसेस पढ़नी है, एप्लीकेशंस कुछ सॉफ्टवेयर पढ़ने हैं, ठीक है, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिलेटेड होते हैं, मोबाइल कंप्यूटिंग, ग्रीन कंप्यूटिंग, ये सब आपको Syllabus पढ़ना है। अब मोबाइल कंप्यूटिंग क्या हो गया, ग्रीन कंप्यूटिंग क्या हो गया, तो वही बात है। मोबाइल कंप्यूटिंग मतलब कैसे कुछ वेबसाइटें हैं ना जो आप मोबाइल में एक्सेस कर सकते हो, कैसे हर वेबसाइट को मोबाइल में डेस्कटॉप व्यू में ओपन करते हो, तो कोई कैसे चीज़ें जो रिस्पॉन्सिव बनती हैं आपके टैबलेट मोबाइल के लिए, वो चीज़ें आप बेसिकली यहाँ पढ़ोगे। बाकी यहाँ देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम में विंडोज अच्छे से पढ़ना है आपको, यूनिक्स लाइनक्स का कमांड पढ़ना है, ये ध्यान रखिएगा, यूनिक्स और लाइनक्स दोनों विंडो पढ़नी है। इससे प्रश्न कैसे बनेंगे, इनसे कमांड बेसिस पर, इनके फीचर के बेसिस पर क्वेश्चंस बनाए जाते हैं। एचटीएमएल के टैग्स पढ़ने हैं, बहुत डिटेल तो नहीं, नहीं तो एक एक चीज पढ़ने में छह छह सात सात महीने लग जाते हैं। तो ये Syllabus ओ लेवल का है, आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है, नहीं तो आप यूनिक्स पढ़ोगे छह महीना, विंडोज पढ़ोगे, विंडोज मतलब आपका सब कुछ आ गया इसमें। यहां ऑपरेटिंग सिस्टम में विंडोज के बारे में जानना है, विंडोज मतलब यही, अब आपका माइक्रोसॉफ्ट विंडोज हो गया ना, उसके बारे में डिटेल आपको जानना है। यूनिक्स के कमांड, लिनक्स के कमांड और ऑपरेटिंग सिस्टम तो उसके फीचर अलग पढ़ने हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम के वर्क पढ़ने हैं आपको, जितने उसके एल्गोरिथम होते हैं, deadlock, semaphores, round robin algorithm, first in first out वाला, ये सब चीजें मतलब बहुत अच्छे से पढ़नी है। उनसे न्यूमेरिकल भी प्रश्न पूछा जाता है, वो सब मैं आपको बताऊंगा। जावा स्क्रिप्ट के प्रोग्राम बड़े-बड़े आते थे और पूछता था इसका आउटपुट क्या होगा, तो बेसिक प्रोग्रामिंग स्क्रिप्टिंग की पढ़नी है। बैंकिंग और ई कॉमर्स में जो कुछ एप्लीकेशंस यूज हो रहे हैं आजकल, उनके बारे में थोड़ा सा पढ़ना है कि वो कार्य कैसे करते हैं। तो ज्यादा प्रश्न आपको यहां से आएगा, यहां से आएगा, इस टॉपिक से, यहां से आता है, और थोड़ा सा आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर से आते हैं, कुछ जनरली एप्लीकेशन या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से, यहां से एआई से आएगा, मशीन लैंग्वेज से आएगा, ठीक है, मशीन लैंग्वेज से क्वेश्चन आ जाएगा, आजकल बहुत ट्रेंडिंग चल रहा है, ठीक है। चैट जीपीटी ओपीटी से क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा आपका, क्योंकि ये एआई बेस्ड है ना, तो यहां से करंट रिलेटेड टॉपिक्स के क्वेश्चंस बनेंगे, ये ध्यान रखिएगा। तो वो चीजें हमें थोड़ा पढ़ना पड़ेगा इसमें। मोबाइल कंप्यूटिंग, ग्रीन कंप्यूटिंग, ये जनरल सा टर्मिनोलॉजी है, उसका डेफिनेशन जान जाओगे, बस उतना पे आपका काम चल जाएगा। फिर आपका आता है पूरा का पूरा ये न्यूमेरिकल बेस्ड होता है, मतलब न्यूमेरिकल क्या बोल सकते हो, लॉजिक बेस्ड होता है। इसके लिए पूरा बुलियन अलजेब्रा अच्छे से आपको आनी चाहिए, बुलियन ऑपरेटर आने चाहिए, ट्रुथ टेबल आना चाहिए, कॉर्नॉक मैप जो के मैप बोला जाता है वो आना चाहिए। आप जाके देखिए, मैंने ऑलरेडी कई जगह पढ़ा रखा है के मैप के क्वेश्चंस, मैंने अभी S S C I M D एक पेपर आया था, वहां पर भी मैंने बड़े अच्छे लेवल पे पढ़ाया था। बुलियन अलजेब्रा तो उसमें नहीं आया था, और भी चीज़ें उसमें आई थी, तो वो चीज़ें मैंने पढ़ाई थी। बाकी इससे पहले जब S I A S I आया था तभी भी उसके कोर्स में ना होने की वजह से भी मैंने पढ़ा दिया था कि Computer Operator में पूछा हो सकता है एक दो क्वेश्चन पूछ दे, तो मैंने बेसिक उन बच्चों को पढ़ाया था। तो आज भी वीडियो मेरे यूट्यूब पे पड़ी है, आप उसे देख सकते हैं। इसको बहुत अच्छे से डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे। फिर डेटा स्ट्रक्चर, डेटा स्ट्रक्चर जो होता था, हम लोग एक बता रहे हैं, ये जो बीटेक वाले होंगे वो जान रहे होंगे, एक बार सी पढ़ते हैं, सी प्लस प्लस पढ़ते हैं, और डेटा स्ट्रक्चर एक अलग होता है। ये भी आपका छः महीने मतलब एक सेमेस्टर का कोर्स होता है, लेकिन उसमें बहुत सी चीज़ें होती हैं। डेटा स्ट्रक्चर नाम देने से नहीं होता, उसमें लिंक लिस्ट भी होता है, ठीक है, सब चीज़ें होती है। लेकिन यहाँ हम वन और टू डायमेंशनल एरे पढ़ेंगे, तो ये चीज़ हम जब सी और सी प्लस प्लस, क्योंकि यहाँ सी के क्वेश्चन आ जाएंगे, जब एरे आया तो समझ लो सी और सी प्लस प्लस आपको घेर लिया, सी और सी प्लस प्लस आपको पढ़ना ही पढ़ना है। प्लस स्टैक और क्यू जो पार्ट है ये बेसिकली डेटा स्ट्रक्चर का पार्ट है। जब स्टैक क्यू पढ़ोगे तो लिंक लिस्ट से भी इनको बनाया जाता है स्टैक और क्यू, तो वो भी आपको पढ़ना पड़ेगा कि लिंक लिस्ट से कैसे हम स्टैक और क्यू बनाते हैं, वो भी जरूरी है। बेसिक सा फंडामेंटल इसमें कुछ कॉन्सेप्ट भी रहते हैं, कुछ कॉन्सेप्ट आपको जैसे आपका अगर यहाँ से अगर ऑपरेटर ओवरलोडिंग हो गया, ठीक है, ये सब प्रश्न जो है आपसे जनरली पूछ लेता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो वो सब चीज़ें हो गई, एरे हो गया, टू डायमेंशनल हो गया, इनका डिक्लेरेशन क्या होता है, इनिशलाइजेशन क्या होता है, एरे सही से डिक्लेयर किया गया है या इनिशलाइज किया गया है कि नहीं किया गया है, आप यहीं से लूप से क्वेश्चन आपसे पूछ लेता है, ठीक है, फॉर लूप, इफ लूप, इन सब का नेस्टेड लूप से नेस्टेड लूप पे क्वेश्चन पूछता है लगा के, छोटा छोटा प्रोग्रामिंग पूछेगा, बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं, छोटा छोटा, तो एटलीस्ट उतने लेवल तक आपको जाना है। तो बेसिकली जो पेपर दिया है, जो पेपर को एनालाइज अच्छे से किया, वही आपको बता सकता है कि कैसे आपके प्रश्न आते हैं। हमने बच्चों को पढ़ाया है, बच्चों को देखा है उस प्रकार के, और उस लेवल तक कहाँ तक जाना है आपको, बहुत डीप जाना भी नहीं है, उतने ही अकॉर्डिंग पढ़ाना है। तो वो चीज़ें निश्चिंत रहिए, मैं पेपर भी अभी आपको दिखा दूंगा। तो बच्चों ये जो Syllabus है ये आपका ऑपरेटर का है। दूसरी बात यहाँ है SI ASI का। SI ASI में Syllabus सेम क्या है, basic fundamental history, algorithm, flow chart, number system, operating system and basics of window. यहां पर बस इतना दिया है, तो यहां बहुत डिटेल नहीं पढ़ना है। यहां पर हमें हर चीज का एल्गोरिथम नहीं पढ़ना है कि हम राउंड रॉबिन एल्गोरिथम पढ़ लें, डेडलॉक के एल्गोरिथम, बैंकर्स एल्गोरिथम पढ़ रहे हैं, वो चीजें नहीं। बेसिक सा ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ो, कितने प्रकार के होते हैं, क्या उसकी फंक्शनैलिटी होती है, फिर विंडोज के, विंडोज के प्रकार पढ़ लो, यूनिक्स लाइनक्स नहीं पढ़ना है। तो कोई ये सोचे कि मैं SI ASI पढ़ के Computer Operator कवर कर लूंगा तो नहीं होगा। हाँ, ये कोई सोचे कि मुझे Computer Operator पढ़ लूं तो क्या ये कवर हो जाएगा, तो वो हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। अगर आप Computer Operator पढ़ते हो तो कंप्यूटर आपका कवर होगा, बाकी चीजें नहीं। उसमें मैथ्स भी आती है SI ASI में, ठीक है, हिंदी भी आती है, वो चीज कवर नहीं होगा, वो गारंटी मैं नहीं ले रहा हूं, क्योंकि इसका जो Syllabus है इसमें 25 क्वेश्चन आपके कंप्यूटर के होंगे, बाकी 25 क्वेश्चन आपके हिंदी के होंगे, ठीक है, बाकी आपका 50 क्वेश्चन जीएस होगा, 50 का आपका मैथ वाला पोर्शन जिसमें मैथ्स रीजनिंग दोनों होता है, मैथ्स रीजनिंग, और 50 आपका प्योर रीजनिंग होगा। ये बात ध्यान रखिएगा, ये आपका Syllabus है। 50 का सेक्शन ये भी रहता है, 50 का ये भी होता है, 50 का ये, 50 का ये, ये सेक्शन होती है। तो बेसिकली ये ध्यान रखिए, यहाँ 25 क्वेश्चन के लिए आपको पढ़ना है। तो अगर कोई बच्चा Computer Operator में है और उसका मैथ ठीक है, वो अगर वहां पढ़ रहा है कंप्यूटर, तो उसका SI ASI level हो जाएगा। बहुत कम ही चीजें होंगी जो उसको नहीं पढ़ना। जैसे कंप्यूटर एब्रीवेशन, इसका एब्रीवेशन आप जब Computer Operator पढ़ोगे तो एब्रीवेशन ऑलरेडी पढ़ोगे, चाहे वो वर्ड पढ़ो, एक्सेल पावर पढ़ो, चाहे विंडोज पढ़ोगे, तो वहां तो सबका शॉर्टकट कीज बताए जाएंगे, एब्रीवेशंस बताए जाएंगे, A L U C U, ये सब क्या है, तो वो चीज तो कवर हो ही जाएगा। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस आपको पढ़ाना ही पढ़ाना है, वहां पर भी ये भी वहां से कवर हो जाएगा। बेसिक नॉलेज ऑफ इंटरनेट ये भी कवर हो जाएगा। सात पॉइंट आपके ऊपर वाले से कवर हो रहा है। दूसरी बात शॉर्टकट्स की, ये भी कवर हो जाएगा। कंप्यूटर कम्युनिकेशंस, ये भी आपके इंटरनेट नेटवर्क पढ़ोगे, ये भी कवर हो जाएगा। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जब सी सी प्लस प्लस में बोल ही रहा हूं, आपको पढ़ाऊंगा, तो ये भी कवर हो जाएगा। एप्लीकेशन ऑफ नेट टेक्नोलॉजी, ये भी आपका इंटरनेट जो है, इंटरनेट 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 से ये भी कवर हो जाएगा। वेब डिजाइन में, वेब डिजाइन में आपका एच टी एम एल हो गया, जावा स्क्रिप्ट हो गया, ये सभी आते हैं ना, जावा स्क्रिप्ट वो जो लिखा था वो चीज आपका ये कवर कर लेगा, ठीक। Basic software of hardware and their functionality, अब ये पहली यूनिट है Computer Operator की, क्या है, यूनिट फर्स्ट है, ठीक है। नेटवर्किंग आपका नेटवर्क आपको जो दिया गया वो कवर कर लेगा। W W W and web browser, यह इंटरनेट के अंतर्गत आता है, इंटरनेट के अंतर्गत आता है। IT tools and business system, तो आईटी टूल्स जो आपका वहां ऑफिस ऑटोमेशन था, ये थोड़ा आपका अलग है। IT tools and business system ये आपका वहां पे टूल्स, ऑफिस टूल्स और ऑटोमेशन की तरह है। और इंट्रोडक्शन टू मल्टीमीडिया, ये मल्टीमीडिया आपका एक टॉपिक ये अलग है। फिर आपका इमर्जिंग टेक्नोलॉजी, ये आपका यहां तक सेम है। देखो green computing, banking and e commerce, mobile computing, तो ये टॉपिक आपका सेम है। तो सिर्फ डिफरेंट आपका कौन सा है, एक सत्रह नंबर टॉपिक डिफरेंस है, और एक आपका जो है अगर हम बात करें यहां पर एक टॉपिक ये डिफरेंट है, बाकी आपके सभी टॉपिक मिल जाएंगे अगर आप Computer Operator में हो तो। अगर आपका मैथ हिंदी तैयार है तो आप कंप्यूटर का कोर्स आप Computer Operator से भी पढ़कर कवर कर सकते हो, है ना, ये ध्यान रखिएगा। लेकिन कुछ चीजें आपकी अलग हैं, जैसे ये हाँ, जैसे ये टॉपिक, ये टॉपिक। अब ये तो बात Syllabus की हो गई, लेकिन अगर हम लेवल की बात करें, आपके एग्जाम की लेवल की बात करें, तो जमीन आसमान का अंतर होता है। ठीक है, इसमें SI और SI में आपके बेसिक क्वेश्चन आएंगे, आपसे बेसिक क्वेश्चन पूछेगा, किसी का भी बेसिक क्वेश्चन पूछेगा, आपसे पूछ लेगा प्रोग्रामिंग लिखा है ना, आपसे पूछ लेगा कि इसमें से बताइए कि कौन सा हाई लेवल को लो लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है। लेकिन वही प्रश्न प्रोग्रामिंग से जब आपको Computer Operator में पूछेगा तो एक छोटा सा प्रोग्राम देख के आपका उसका आउटपुट पूछ लेगा। तब बताओ लेवल में डिफरेंट है, यह ध्यान रखिएगा। यहां पर आपसे कंप्यूटर नेटवर्क में जो क्वेश्चन पूछेगा बताएगा कि बताओ लैन का फुल फॉर्म क्या है, लेकिन वहां पे आपसे पूछ लेगा कि मैश टोपोलॉजी बनाने में नंबर्स ऑफ केबल्स कितने यूज होते हैं, तो वहां आपका न्यूमेरिकली आ गया, थोड़ा टफ हो गया। तो बात यही है। लेकिन जब आप हमारे बैच से जुड़ोगे, जब आप हमारे बैच से जुड़े हुए, चाहे वो आप कंप्यूटर में ऐसा ही नहीं बोला, इसके इसके बैच से जुड़कर आप ऊपर वाला नहीं पढ़ सकते हो। आप ASI SI से जुड़कर आप बुलियन एल्जेब्रा नहीं पढ़ पाओगे, समझ रहे हो, आप के मैप के कॉन्सेप्ट नहीं जान पाओगे, आप स्टैक क्यू एरे नहीं पढ़ पाओगे, ये चीज ध्यान रखिएगा। आप विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम को उतना डिटेल से नहीं पढ़ पाओगे, नहीं पढ़ोगे, तो वो चीज आप ध्यान रखिए कि आप सोचो कि सर मैं ASI SI ले लूं और Computer Operator का Syllabus कवर हो जाएगा, तो मैं बोलूंगा नहीं होगा। हाँ, अगर आप Computer Operator लेते हो तो आप यहां पर इसको पूरा का पूरा कवर कर लोगे, मतलब आप Computer Operator के बैच से, Computer Operator के बैच से कंप्यूटर आपका जो होगा वो दोनों के लिए तैयार हो जाएगा, SI और ASI दोनों के लिए। Computer Operator का भी तैयार हो जाएगा, SI SI। लेकिन आप रिवर्स नहीं जा सकते हो कि मैंने ASI SI ले लिया और Computer Operator भी तैयार हो जाए, ये गारंटी मैं नहीं देता हूं। ठीक है, अब रही बात आपको मैं पेपर दिखाने की, तो आ जाओ थोड़ा सा मैं पेपर भी आप लोगों को दिखा देता हूं कि लेवल क्या रहा है पेपर का, ये ध्यान रखिएगा। अभी बात करें तो पेपर के लेवल पे, हाँ आप ये देखिएगा पेपर, ये 2017 में पेपर हुआ है, उसके बाद से 18 का पेपर मैंने सॉल्व कराया है यूट्यूब पे, जाके आप लोग देखिएगा उसको। ठीक है, अब ये देखिए ये पेपर मेरे हैं, मैंने पूरा लगवाया है ये पेपर, ये पूरा पेपर आपको बैच में दिया जाएगा और इसका मैं सॉल्यूशन भी कल या परसों में यूट्यूब पे करा दूंगा।
ठीक है, आपको थोड़ा सा मैं ये कंप्यूटर वाला संभाग दिखाता हूं। कुछ बच्चों को जो डाउट है कि सर 80 क्वेश्चन, देखो यहां पे आप खुद काउंट करना कि कितने प्रश्न आपके बन रहे हैं। 40 प्रश्न आपके, देखो 40 प्रश्न आपके रीजनिंग वाले यहां समाप्त होते हैं। ठीक है, अब इसके बाद जब आपका देखो कंप्यूटर संभाग, यहां से कंप्यूटर संभाग आपका स्टार्ट होता है। फ्लो चार्ट से क्वेश्चन मैंने बताया ना कि फ्लो चार्ट हमें करने में मदद करता है। Specific problem of a completely clearly know the capacity of the memory both first and second none of these. ठीक है, तो यहां पे कैपेसिटी मेमोरी की बात ही नहीं है, तो वो चीजें आप पढ़ोगे तो देखो denote the beginning and ending of, beginning and ending of flow chart, मतलब वही बोला कौन सा डायग्राम बिगिनिंग एंडिंग बताता है। ये भी देखिए फ्लो चार्ट से ही है। ये सिंबल आपसे पूछ लिया किस लिए यूज किया जाता है, आप खुद देख लो, क्वेश्चन देखो, पावर पॉइंट से क्वेश्चन पूछा है, फिर आपका dot O R G T L D से क्वेश्चन पूछा है, जनरल भी क्वेश्चन है। उसके बाद से मैं यहां पर देखो इनपुट आउटपुट से मैक एड्रेस से पूछा है कि मैक एड्रेस, आईपी एड्रेस की मदद से मैक एड्रेस ढूंढने के लिए किए जाने वाले प्रोटोकॉल, ये सब प्रोटोकॉल मैं पढ़ाऊंगा आपको, हर प्रोटोकॉल का पोर्ट नंबर भी बताऊंगा, हर प्रोटोकॉल पर्टिकुलर किसी पोर्ट नंबर पे काम करता है तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए टोपोलॉजी से कौन सी टोपोलॉजी बाई डायरेक्शनल होती है, ये सब आपको मैं उसी बैच में ही आपको BD with respect to the knowledge of standards, उसके बाद से यहाँ डब्ल्यू डब्ल्यू का मतलब क्या होता है, ये तो जनरल क्वेश्चन है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का जनरेशन आपसे पूछा है। उसके बाद से आप जैसे जैसे नीचे आओगे 40 41 प्रश्न देख रहे हो, आपसे कहा जा रहा है बस 40 प्रश्न आएगा। बहुत सारे बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट बोल रहे हैं कि कंप्यूटर के 40 प्रश्न आएंगे, इस भ्रम में मत रहिएगा, इस भ्रम में मत जिएगा, नहीं तो आप Computer Operator से हाथ धो बैठेंगे, ये ध्यान रखिएगा। यहां पर बोला है कम्युनिकेशंस चैनल, देखो ये 41 नंबर प्रश्न है, और आगे हम ऐसे बढ़े तो ये 44 नंबर प्रश्न देखिए, ईमेल से क्वेश्चन आया है, हर टॉपिक से जितने उसने टॉपिक दिया है जहां से क्वेश्चन देखो, इसका फंक्शन का राउंड अप वैल्यू पूछा है, ये राउंड अप वैल्यू के लिए यहां पर फंक्शन है कौन सा होता है, वो एक्सेल से फंक्शन है। ईडीआई, ईडीआई है ना डेटा ट्रांसफर, वही electronics data interchange, electronic data interchange, electronics data information, electronics data information, तो इलेक्ट्रॉनिक्स डेटा इंटरचेंज करके एक टॉपिक ही है, उसी के फुल फॉर्म पूछ लिया आपसे। बाकी फाइल का एक्सटेंशन पूछा है, आप नीचे आ जाओ, नीचे थोड़ा सा आ जाओगे तो ये आपका 17 में हुआ था, 18 वाले में और अच्छे प्रश्न पूछे थे, के मैप से क्वेश्चन पूछे थे, तो 18 वाला पेपर भी मैं दिखा दूंगा। यहां आपका थोड़ा आसान सा प्रश्न है, इसका लेबल जो है मिन टर्म, देखो K map each square is represented by, के मैप से क्वेश्चन पूछा, हर स्क्वायर किससे रिप्रेजेंट होता है? A and B are input, O is the output, the following represent output of the NAND gate. Gate पूरा आना चाहिए, मतलब बुलियन एल्जेब्रा पढ़ रहे हो तो एंड, नैंड, नॉट और जॉर, एक्सॉर, ये सभी गेट्स आपके अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए, तभी आप इसके आउटपुट दे सकते हो। तो ये सब ध्यान रखिएगा, ये बहुत अच्छे लेवल में प्रश्न 18 वाला पेपर में भी मैं जब सॉल्व कराऊंगा आप लोगों को तो वो मैं दिखाऊंगा आपको कि बेसिकली क्या लेवल था 18 में। तो अब तो समझो क्या चल रहा है, 24 आ गया है, तो 24 में पेपर का लेवल क्या होगा और टीसीएस बनाएगी तो फिर आप और अच्छे से समझ सकते हो कि कैसे प्रश्न डाले जाएंगे। तो ये बच्चे ये ध्यान रखिएगा कि अगर आपने कंप्यूटर का ऑपरेटर का बैच लिया है तो आप उससे SI asi तो कवर कर सकते हैं, लेकिन SI asi से आप Computer Operator नहीं कवर कर सकते हैं। इस बात को जरूर ध्यान रखिएगा। अब हम थोड़ा सा आपको बता दें कि जो बच्चे अभी तक हमसे नहीं जुड़े हैं, 8 तारीख से हमारा बैच चलेगा। 8 तारीख से बाकी उस बैच में जो मैंने पिछला पढ़ाया है वो भी मैं कंटेंट दे दूंगा, पूरा कंटेंट, और नए तरीके से फिर 8 तारीख से मैं पढ़ाना स्टार्ट करूंगा। तो जो बच्चे नहीं जुड़े हैं वो UP SI ASI 2.0 से भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। इसका 799 फीस है, अभी जीएसटी नहीं लग रही है, 799 प्लस जीएसटी है। और Computer Operator 2.0 इसकी भी सेम फीस है, 799 प्लस जीएसटी, लेकिन जीएसटी अभी ऑफ चल रहा है, तो अभी आप जुड़ सकते हैं। बाकी जिनको कॉम्बो लेना है, चाहते हैं कि दोनों कॉम्बो ले लें, तो आप यहां से कॉम्बो भी ले सकते हैं, ठीक है। आप यहां से जब जाओगे तो यहां नीचे SI ASI computer operator 1200 plus GST, लेकिन 1200 ही लग रहा है, जीएसटी नहीं लग रहा है, तो आप कॉम्बो बैच से ले सकते हो। वहां पे आपको सब कुछ मिल जाएगा, रीजनिंग, हिंदी, मैथ, ठीक है, ये सब कुछ। बाकी कंप्यूटर दोनों के अलग-अलग जो जो टॉपिक हैं बस उसी वाइज मिलेंगे। आपको कोई दिक्कत, कोई समस्या है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी मैं पूरा पेपर, एक पेपर 2018 का सॉल्यूशन मैंने यूट्यूब पे कराया है, उसको देख सकते हो। बाकी 17 और पेपर है मेरे पास, 3 पेपर है, तीनों पेपर का सॉल्यूशंस मैं आपको यूट्यूब पे करा दूंगा। साथ ही साथ मैं एक बेस्ट स्ट्रेटजी भी बताऊंगा, किस पोर्शन से ज़्यादा प्रश्न पूछे गए हैं पूरे पेपर को एनालिसिस करा के। तो कल या परसों में मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको बहुत बेहतरीन तरीके से स्ट्रेटजी बताऊंगा कि कंप्यूटर को कैसे आपको कवर करना है। तो चलिए इसी के साथ मैं अपने वाणी को विराम दूंगा। किसी को कोई दिक्कत, कोई समस्या है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं इसी के साथ आप सभी से विदा लेता हूँ। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए।